अगर आपने अमिताब बचन का फोटो पोस्ट किया तो जाना होगा जील कोई भी अमिताब बचन की पर्मीशन के बिना उनके फोटो या आवाज को यूज नहीं कर सकता कहीं भी अमिता बच्चन की फोटो या वीडियो यूज करने से पहले आपको अमिता बच्चन से पर्मीशन लेना पड़ेगा अमिता बच्चन ने दिल्ली हाइ कोट में याचिका दायर कर personality rights मांगा है अब आप सोचेंगे कि personality rights क्या होता है तो अगर किसी famous इंसान को लगता है कि उनकी personality का लोग गलत इस्तमाल कर सकते हैं या कर रहे हैं तो वो court से personality rights लेते हैं अमिताब बचन ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि पिछले कुछ सालों से अमिताब बचन के photo के साथ KBC के fake poster बना कर लोगों को whatsapp के द्वारा चूना लगाया जा रहा था या फिर अमिताब बचन की आवाज में लोगों को call आ रहा था और KBC lottery के नाम पर ठगी की जा रही थी इसलिए अमिताब बचन ने personality rights मांगे अब उनके मर्जी के बिना कोई भी उनका photo या आवाज यूज नहीं कर सकता क्या कभी आपको भी KBC के lottery का message या call आया है कमेंट करके हमें बताएं